नमस्कार रेट कलेक्षन के स्वीडियो में आप सभी का सौगत है। आज के स्वीडियो में हम बात करने वाले स्ट्के के बारे में ये स्ट्रुश वाले स्ट्र काफ sì काफी कीमती Sakdha और इसकी कितनी कीमत है OF साथी ये स Khak princip कव से कभ तक शलाया गया due यानि के पूरी के पूरी information मैं आपको देने वाला हूँ साथी मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप इसे sell करना चाहते आपके पास ये सिक्खे है तो आप उसे कैसे sell कर सकते हैं तो सारी जानकारी के लिए वीडियो को आप लाज तक देखते रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं लेकिन वीडियो में आगे वरने से पहले मैं आप लोग से एक निवेदन करूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजीत करें या चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर बात करते हैं इस लग्वारे चे के वारे में छिए तो इसमी के सिंगल क्रोस और डवलक्रोस भी को कि शिक्कते के है जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास युई एक रूप्य का शिक्क बना हो अख लेकिन ग्रया फॉपस के सिक्के थे उस सिक्के के पीछे जो है डवल क्रॉस बना गया था यह सिक्के को जारी किया गया था 2004 से 2007 तक इस सिक्के का नाम दिये गया था कौनसे मिन्त का सिक्का ज्यादा कींति है तो देखे यहां पर बात करते हैं इस सिक्के क को सब्सूत कैंए गया दोजाग चारइन नवीडमा भे ने के सरह दृघ्चे है तो यह मैंन को बता रहा हूं वसलिये ख्रीते सिक्के के ऐस का एक पवित्र साइन है क्रॉस हो यहां पे हमें दीख रहा है तो इसलिए सिक्य को बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट होने कमादार भी आने इसे 2007 में बंद कर गिया गया सबसे खास बात यह है कि पांच रुपे के जो सिक्क्य थे उसे केवल 2007 में ही जारे किया गया था और बांक सिक्क्यूंब्यपक है यहां पे सिक्क्यूंब्योंगर कि मैं स्पीं गारे कि सी temu exists को अब भारत यहां तो यहां पर भारत हिंदी में और इंडिया झाए पर सब्सक्रीयूंब्यक्रामोत पर लिआता है साथ यहां पर यहां फोगल सब्सक्रान अगर आपके Ukraine स्बास यहांid के बारे में यहां होते हैं तो चलिए अब हम बात करते कौन से सिखे सबसे ज्यादा कीमती और कितने प्रैसे आपको मिल सकता हैं और आप उसे कहां पे सेल कर सकते हैं तो अगर आपके पास 2004 रुपय का ऐसा कोई कि एक रुपय या दो रुपय का सिक्का है तो हो आपको 1000 रुपय तक दिला सकता है मैं अगर आपके पांग कोंप को चल जाए और आप में कमेंट बोक्स में जरूर लिखिए तो मैं मिल तो आप से अगली वीडियो में तब तरह अपना ख्याल लखिए रहा, बुट बाई